हेलो दोस्तों हम जान रहे थे reference coordinate system के बारे में आप नीचे जाएंगे तो यहां पे हमने working pivot का option मिलेगा हमने इस grid के बारे में जाना था इसके नीचे है working pivot तो जैसे ही आप working pivot पे जाओगे आपको वी एपोर्ट में कोई भी change देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि इस working pivot को आपको edit करना होता है यहां पे आप देखेंगे यहां पे modify tab है उसके आगे जो है higher की tab है hierarchy type में जब आप नीचे जाएंगे तो आपको working pivot का option मिलेगा यहां से आप edit working pivot, use working pivot और यहां पे कुछ और option दिये हुए है तो यहां से दोस्तों इस working pivot को edit करना होता है तो हमें edit करने के लिए edit working pivot पे click करना होता है जैसे ही आप क्लिक करेंगे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर कुछ option देखने को मिलते हैं यहाँ से आप reset कर सकते हैं यहाँ से आप ok कर सकते हैं और यहाँ से आप cancel कर सकते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों यहां पर आप देखेंगे यह जो gizmo है यह grid के पिल्कुल center में है इसे हम edit कर सकते हैं इसे हम कहीं भी ले जा सकते हैं कुछ इस तरह से हम इसे कहीं भी ले जा सकते हैं कुछ इस तरह से edit कर सकते हैं और edit करने के बाद हमें ok करना होता है हम यहां से OK करेंगे या फिर Use Working Pivot पर क्लिक करेंगे दोनों एक ही बात है तो जैसे ही हम OK करेंगे आप यहां पर गौर करेंगे यहां पर Local लिखा हुआ है अभी यह जो है Automatically यह जो है Working Pivot पर Change हो जाएगा और यहां पर Pivot Point Center में है अभी यह जो है Transform Coordinate Center में यह जो है Transform Coordinate Center में Change हो जाएगा और आप गौर करेंगे यहां पर Edit WP लिखा हुआ है इसका मतलब होता है Edit Working Pivot जैसे ही हम OK करेंगे यहां पर Use Working Pivot आ जाएगा तो यहां पर हम OK करते हैं तो दोस्तों जैसे ही हमने हमने OK किया यहां पर Working Pivot आ चुका है और यहां पर हम Transform Coordinate Center पर आ चुके हैं और यहां पर जो Edit WP लिखा हुआ था ओओ Use WP लिखा हुआ है मतलब Use Working Pivot तो इस तरह से दोस्तों आप Edit कर सकते हो एक बार फिर हम Edit Working Pivot पर चलते हैं तो एक बार फिर यह जो है गिस्मों जो है Center में आ गया तो इस तरह से इसे आप Edit कर सकते हो कहीं भी उसके नीचे कुछ और Option दिये हुए है जैसे कि Align to View लिखा हुआ है तो दोस्तों जैसे ही हम Align to View पे हम क्लिक करेंगे यह जो Blue Axis जो Z Axis जो उपर की ओर है ओडिफाल्ट केमरे क्यों आ जाएगा अभी जो हम देख रहे हैं ओडिफाल्ट केमरा से देख रहे हैं हमारे वीव वोट में एक डिफाल्ट केमरा होता है और एक डिफाल्ट लाइट होता है जो हम जूम कर रहे हैं तो हम केमरे को जूम कर रहे हैं अब हम orbit कर रहे हैं तो इधर उधर जो है orbit कर रहे हैं मतलब रोटेट कर रहे हैं केमरे को तो जैसे हम Align to view पे click करेंगे यह जो c-axis है जो blue arrow है और default केमरे की और आ जाएगा तो align to view करते हैं तो देखिए दोस्तों ये जो blue है वो हमारी तरफ आ रहा है इस तरफ जाएंगे और यहाँ पर हम align to view पर क्लिक करेंगे तो दोवारा ये जो है blue जो blue arrow है जो z axis है वो हमारी तरफ आ रहा है एक बार इस तरफ से तो आप समझ गया होंगे ये क्या है उसके आगे reset आप कर सकते हैं तो इसे हम reset करेंगे तो ये बिल्कुल सीधा हो जाएगा उसके आगे view का option है यहाँ से आप view पर क्लिक करेंगे view पर क्लिक करने के बाद आप इस object के surface पर कहीं भी क्लिक करेंगे तो ये जो है default camera की और ही आएगा क्योंकि हमने view पर क्लिक कर रखा है तो ये जो के-समो है ये surface पर बिल्कुल चिपक जाएगा कुछ यह snap कर रहा है जैसे लगेगा यहाँ पर आप surface पर click करेंगे click करने के बाद जैसे ही आप कहीं भी रख सकते हैं इसे लेकिन आप देखेंगे यह जो सही snap नहीं कर रहा है snap इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पर align to view पर यहाँ पर check है इसे हमें off करना होगा पहले हमने इसे off किया है उसके बाद surface पर हमने click किया हुआ है और यहाँ पर हम दोबारा यहाँ पर रखेंगे तो देखिए यह जो है gizmo जो है इस object के surface पर आ रहा है हम यहाँ पर रखके देखेंगे तो भी देख सकते हैं आप बिल्कुल snap कर रहा है यह snap कर रहा है जैसे लग रहा है लेकिन यह surface पर आ रहा है तो इस तरह से दोस्तों आप surface पर बिल्कुल gizmo को रख सकते हो इसके आगे है align to view जैसे आप align to view पर क्लिक करेंगे तो यह जैसे आप रखोगे तो surface पर भी आएगा और view में भी आएगा cx is बिल्कुल default camera की ओर होगा तो इस तरह से दोस्तों आप working period को edit कर सकते हो और edit करने के बाद यहाँ पर ok करना होता है जैसे ही आप ok करोगे यह अपने यहाँ पर working period पर आ जाएगा और यहाँ पर use working period यहाँ पर देखने को मिलेगा उसके बाद है local alignate दोस्तों इस local alignate के जादे use नहीं होता है लेकिन इस pick का use होता है तो चलिए इस pick को देख लेता है तो दोस्तों हमने working period के बारे में जाना आगे है pick option दोस्तों इसमें हमें किसी object को pick करना होता है जिस भी object के pivot को हमें adopt करना होता है मान दीजे कि हमने यहाँ पर एक box बना है और इसे हमने उपर क्योड ले गए है आप जरागावर करेंगे यह जो object है इसका pivot यहाँ पे है और यह जो selected object है यह चोटा वाला box है इसका pivot यहाँ पे है इसका उपर साइड है और इसका नीचे जरफ है क्योंकि object ही ऊपर है मान दीजें कि हमें इस object के इस object में कि प्यूट को यहाँ पर लेके जाना है तो उसके लिए यहाँ पर पिक करना होता है प्क करेंगे और इस object को इस object को pick करेंगे उसके बाद यहां से आपको transform coordinate center पर जाना होता है और जैसे ही आप जाओगे तो आप देख सकते हैं selected object का किसमों जो है जो यहां पे था वो यहां पे आ चुका है यहां से आप इस object को manipulate कर सकते हो तो यह दोस्तों pick option यहां से आपको pick करना होता है जैसे कि हम इसे pick करेंगे pick करने के बाद यहां से आप transform coordinate center पर जाओगे और इस object का जो किसमों यहां पे था जिसको हम यहां पे ले गए और अब जो है यहां पे आ गया तो आप किसमों जो है यहां पे आ चुका है तो यह है दोस्तों pick option और जो भी object आप pick करोगे वो यहां पे आपको दिखाए देगा यह पहला बड़ावल box था वो यह बड़ावल box है और जो pyramid 001 लिखा हुआ है वो यह pyramid है